तो महातुपान विपोर जोए गुजराट से ठकराने के बद अब राजिस्थान की तरफ बढ़ता हुआ नसरा रहा है लेकिन कहर लगातार गुजराट में अभी भी जारी है, मुसादार बारिश जारी है और सबसे बड़ी चुनोती यही बनी हुई है कि जो जमाव की स्थिती बनी हुई है कैसे जल निकासी की जाए और इसके साथ ही कई रूट्स ऐसे है जो कि पूरी तरीके से पेड़ गरने के बाद बादित हो चुके है बिजली सप्लाइ पूरी तरीके से ठप हो चुकी है लेक कुछ निशान जो छोड़े गए हैं उनसे निप्ता यहाँ पर बेहत तेजी के साथ जा रहा है भले ही अब राजस्तान में इसने दस्तक दी हो लेकिन गुजरात में जो कहर बरपा उस कहर ने हर किसी के होश पाखता कर दी है। अभी फिलाल हालात क्या कुछ बने हुए है क्या अभी भी बारिश हो रही है तेज हवाएं चल रही है। जब यहां पर पहुंचें तो इनका सामान पूरी तरी के सब्सक्राइब बारिश हो रही है। इनका सामान पूरी तरी के सब्सक्राइब बारिश हो रही है। लेकि महाँ पर भी पानी भर गया। ऐसे में NDRK के अभी भी सब्सक्राइब बारिश हो रही है। अभी बारिश हो रही है। ताकि यह सब्सक्राइब बारिश हो रही है। आज भी लोग जो हैं किस तरीके से उस चकरवाती तूफान को भूल नहीं पाये। और आगर हम आजकी तारीक की बात करें आज भी जब आप मांडवी के लोगों से बात करेंगी तो उस साफस्धौर पर कह रहे हैं कि देखें यहां पर जिस तरीके का टूफान आया हमने कभी नहीं देखा तवाही का जिक्र हम कर रहे हैं लेकिन तबाही की वो दास्तान सुनिए कि आकिर जब वो चक्रवाती तूफान यहाँ पर हिट कर रहा था जब 135-145 किलोमेटर प्रती घंटे की रफ्तार से हवा चल रही थी तो लेकिन यह आधा जाहज का पार आपको नज़र आएगा और आधा जाहज किस तरीके से पूरी तरीके से सथर्वितर हो चुका है इसके तुकडे तुकडे हो चुके हैं यह अप पूरी तरीके से बरबाद हो चुका है आपको ये लकडी के तूटे हुए जो हिससे नज़र आ रहेंगे वो ये बताने के लिए काफी है कि हवाय जो है वो इतनी जादा तेज़ थी कि ये पूरा बना हुआ जहाज था जो चकरवाती तूफान अपने साथ जो है हवा में और समंदर में हमने देखा बीटा किस तरीके से कल जो कुछ भी समंदर के रास्ते आ रहा था वो किस तरीके से समंदर अपने साथ ले जाने को जो है अमादा था आप एक बार समंदर की तरफ भी नज़र डालेंगे तो आप समंदर हाला की थोड़ा शांता लेकिन एक बार फिर से यहाँ पर बारिश देखे शुरू हो चुकिया जब सो किलोमीटर प्रति घंटा की रफ़तार से चल रही थी हवाई जावास रिपोर्टर पहुचा रही थी हर तस्वीर लुक्ते मांडवी में हवाओ का तूफान्य, हवाय, हवाय का आलंब यह है कि यहाँ खड़े हो पाना तब चल रही थी नौन स्टॉप कवरेज अंधेरे में जब समंदर संसनी मचा रहा था तब मिनट भर भी नहीं रुका कैमरा सबसे मुश्किल हालात में सबसे दमदार सबसे सचीक रिपोर्टिंग वार रोम से लेकर ग्राउंड सीरो तक की हर ख़बर और तस्विर आपको यहां पर दिखा रहा है यह चलने वाला है हमें खुद दिवार का एक सहरा लेना पड़ रहा है यहां पर बालंस करना भी जो आपने आपको बहुत जादा मुश्किल हो जाता है इफेक्ट है वो भी पूरी तरीके से दिख रहा है क्योंकि जैसे ही हवा की रगतार सादा होती है खुद पर संदुन पाना बेहत मुश्किन हो जाता है तो लगतार ग्राउंड जीरो से हम आप तक तस्विरे पहुचा रहे हैं द्वारका का हाल मैं आपको बताऊं कि अभी यहां पर काफी हट तक स्थती सामाने होती हुई नजर आ रही है लेकिन पानी जिस तरीके से भरा हुआ है क्योंकि जो ये निचले इलाके हैं यहां पर आप देखेंगे कि लोगों के घर पूरी तरीके से डूब चुके हैं लेकिन सरकारी स्कूल में भी पानी भर गया अब इनको दूसरी जगा शिफ्ट किया गया है इसी तरीके से ये तस्वीरे निकल करके सामने आई है और हमने देखा कि यहाँ पर तमाम जो लोग थे वो घर पर लोटे और जब लोटे तो महाँ पर सामान ही नहीं था यानि कि एक बार अपने घर की तरफ गए कि अगर कुछ बचा कुछा सामान है जिसको वो अपने रोज की जिन्दगी में उसको इस्तमाल कर पाएं तो हो लेकिन जिस तरीके से ये तुफान बेपर जोई है जो काफी जादा खतरनाक साबित हो सकता था क्योंकि तुफान को रोकना तो इंसानी हाथों में नहीं है इस वज़ा से नुकसान काफी ज़ादा कम किया गया है एक रिपोर्ट के जरी हम आपको बताते हैं कि कैसी तैयारी की गई थी जिसकी वज़ा से अब स्थिती धीरे-धीरे सामानने हो रही है इतना बड़ा तुफान इतना खातरनाक साइकलोन खुद्रत का ऐसा कहत जो दुनिया की किसी भी विवस्था के लिए चुनौती बन सकता है लेकिन हिंदुस्तान में विपोर्ट जोई तुफान से ने बचने के लिए जिस तरह की तैयारियां पहले सी की गई थी उसी की वज़ा से इतनी बड़ी आपदा में भी बहुत ही कम दुखसान का सामना करना पड़ा है विपोर्ट जोई तुफान जब गुजुरात के तक से टकराया तो बहुत ही भयावे था कच्चे मकालों को उखाड देने वाला था और इसके लिए पहले ही अलर्ट जारी कर दिया गया था ऐसे घरों को खाली करवा दिया गया था लोगों को भी ऐसे प्रभावित लाकों से निकाल कर पहले ही सुरक्षित जगों पर पहुचा दिया गया था इन तयारियों के वज़ा से ही नुकसाद बेहत कम हुआ जन्न सरकार और राजसरकार की सतरकता और तूफान के बीच में NDRF, SDRF, SENA, BSF, कोसगार और सानिय प्रशासन जबजर्स होसला दिखाते हुए डटे हुए हैं इतना है नहीं साइक्लोन प्रभावित जिलो में लोगों के रहत बचाव के साथ-साथ उनकी जरूरी सादुसामान की चीजे भी पहुँचा रहे हैं सबसे बड़ी बात कि खुद प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने इस तूफान से निपटने के लिए मोच्चा संभाल रखा है तूफान टकराने के पहले प्रधान मंत्री ने कापात बैठक बुलाई थी तूफान से होने वाले नुक्सान को कम करने पर जोर दिया गया केंद्र के स्तर से तैयारों की समिक्षा की जाती रही केंद्र सरकार की एजेंसियों ने तूफान के बीच मोच्चा संभाला प्रधान मंत्री जी ने जब मुक्यमंत्री जी से बात की मैंने जब सोशल मीडिया में मैंने पढ़ा तो मैं एकदम स्तब्द था के प्रधान मंत्री जी ने मात्र मानव जीवन की ही चिंता नहीं की साथ ही में गीर में बशने वाले हमारे देश की पैचान सीहों की भी शेरों की भी पैचान उन्होंने चिंता की है प्रानियों की भी चिंता की है गाव में बशने वाले सभी नागरिकों की चिंता की है खेतों की चिंता की है प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने अपनी काबिनेट के काई मंत्रियों को विपोर जोए तुफान से निपटने की तैयारियों का जॉयजा लेने के लिए ग्राउंड जीरो तक भेजा जिसमें स्वास्ते मंत्री मंसुख मांडविया, मतस्य और पशुपालन मंत्री, पुर्शोत्तम रुपाला और रेल राज्य मंत्री दर्शना जर्दोश शामिल है केंद्रे गुरह मंत्राले ने जिस तरह से तैयारिया की थी उसकी वज़े से अरब सागर में उठे अब तक के सबसे बड़े तुफान के भारत के तटिये इलाकों से तेज रफतार हवा और भारी बारिश के साथ टकराने के बावजूद नुकसान काफी कम रहा ग्रह मंत्री आमिति शहा ने विपोर जोय के मद्दे नजर बैठक बुलाई तुफान और उसके प्रभाव पर लगातार नजर रखी हुई है और केंद्रे एजेंसियों के तैनाती इस तरह से की गई कि देश के सभी प्रभावित इलाकों में दिन और रात रहत और बचाव कारे को जारी रखा जाए 1998 के तुफान में ग्यारा सो से ज़्यादा मौत हुई थी उस वक्त पुर्वा नुमान की सुविधा नहीं थी इस बार दस दिन पहले तुफान का पुर्वा नुमान लगाया गया तुफान की गती और दिशा पर लगातार नजर थी एक लाग से ज़्यादा लोगों को सुरक्षित निकाला गया रहत कैंपों में खाने पीने की पूरी विवस्था की गई आठ प्रभावित जिलों में 631 मेडिकल टीम तेनाथ हैं ओक्सिजिन और दवाई का स्टॉक रखा गया है पांसो एकिस अस्पतालों में पावर बैक अप की विवस्था की गई पांसो चार एम्बुलेंस लगातार अलच पर हैं और फ्रंट लाइन पर हैं सबसे बड़ी बात की ऐसी आपदा की सिती में लोग एक दूसरे से फोल्ट पर संपर्क नहीं कर पाते नेटवर की विवस्थाएं अमूमन खत्म हो जाती हैं लेकिन इस बार ऐसी विवस्था की गई कि भारी बारिश और तबाही वाले तुफान के बीच भी नेटवर कनेक्शन काम करते रहे मुबाइल नेटवर काम करते रहे इसके लिए सरकार ने इंटरसेप्टर रोमिंग की सुविधा दी यहां तक की एक कदम आगे सोचते हुए अगर नेटवर्क टावर भस्त होते हैं तो सेटलाइट फोन और वायरलेस नेटवर्क को भी तैयार रखा गया नेटवर्क की ऐसी विवस्था की वज़से एमरजेंसी कारियों में लगी एजेंसिया एक गूसरे से आसानी से संपर्क में बन हुई है और साथी लोगों तक भी तेजी से रहत पहुचाई जा रही है